नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। रीवा में 560 से ज्यादा बकाया दरों के बिजली कनेक्शन काटे जाएंगे। आपको बता दें, विद्युत मंडल का शहर संभाग लक्ष्य के अनुरूप बिजली बिल की वसूली नहीं कर पा रहा है। शहर संभाग को फरवरी माह में बिजली बिल के रूप में 17 करोड़ की वसूली का लक्ष्य दिया गया है, लेकिन फरवरी माह के शुरुआती 14 दिनों में सिर्फ 4 करोड़ ही आ, की वसूली ही की जा सकी है। कुल मिलाकर लक्ष्य तक पहुंचने शहर संभाग को शेष बचे 15 दिनों में 13 करोड़ की बिजली बिल की राशि वसूलनी है। बताया जा रहा है कि माह की शुरुआत में शहर संभाग में बकाया बिल की वसूली के लिए तेजी नहीं दिखाई, जिसकी वजह से ज़्यादा वसूली नहीं हो सकी। माना यह भी जा रहा है कि पिछले माह की तरह इस माह भी लक्ष्य के अनुरूप बिजली बिल की वसूली नहीं हो पाएगी। 18 करोड़ की वसूली कलेक्शन जबलपुर मुख्यालय द्वारा किया गया था, जिसके विरुद्ध बिजली बिल के रूप में 11 करोड़ ही आए थे। इस संबंध में विद्युत मंडल से जुड़े सूत्रों का कहना है कि बकाया बिजली बिल की वसूली तेज कर दी गई है। 18 टीम में गठित की गई है। प्रयास किया जा रहा है अधिक से अधिक बिजली बिल वसूली की जा सके। इसके लिए अधिकारियों कर्मचारियों को निर्देश भी दिए गए हैं। शहर में 560 ऐसे उपभोक्ता हैं जिनके ऊपर बिजली बिल की बकाया राशि पचास हजार से ज्यादा पहुंच चुकी है। इसमें घरेलू कनेक्शन के साथ साथ सरकारी कार्यालय के भी कनेक्शन शामिल हैं। मंगलवार को पचास हजार से ज्यादा बकाया वाले 180 उपभोक्ताओं के कनेक्शन विच्छेद किए गए हैं। हालांकि बुधवार को कनेक्शन काटने की कार्रवाई नहीं की गई है। सूत्रों के अनुसार अब जल्द ही पच्चीस हजार से ज्यादा बकाया वाले उपभोक्ताओं के कनेक्शन काट दिए जाएंगे। बता दें, फरवरी माह में उपभोक्ताओं के भी कनेक्शन काटेंगे जिनके विरुद्ध बिजली बिल की बकाया राशि पांच हजार के ऊपर है।